अस्सलाम वालेकुम। हमारा नेक्स्ट सेशन जो है वो टाइप्स ऑफ SEO के बारे में, और इसमें हम दोनों तरीके के जो SEO के टेक्निक्स हैं उनको इन ब्रीफ डिस्कस करेंगे, और इसमें हम देखेंगे किस तरीके से both types of SEO are important और किस तरीके से हम जो है उनको समझ के आगे अपने ऑप्टिमाइजेशन की टेक्निक्स में यूटिलाइज़ कर सकते हैं और उनके थ्रू जो है वो अपने कंटेंट, अपने वेबसाइट की रैंकिंग्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। SEO जो है वो मेनली दो तरीक़ों में डिवाइड होता है। First is On-Page SEO and second is Off-Page SEO। अगर आपने थोड़ी सी भी आपको SEO की नॉलेज है या आपने इन टर्म्स को कहीं सुना है तो आपको शायद इस इसके बारे में आइडिया ना हो। जिन लोगों के लिए SEO बिल्कुल ही नया डोमेन है तो उनको इस चीज़ को आ, समझने में आसानी आ, कराने के लिए बेसिकली इसको जो है वो कोर्स का पार्ट बनाया गया है कि हम जो है दोनों तरीके की जो SEO types हैं उनको पहले शुरू में समझ सकें कि ये किन बारे में होती हैं बिफोर जंपिंग इनके इनमें क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं और इनमें क्या क्या चीज़ें हम कर सकते हैं। तो On-Page SEO जो है वो सारी वो चीज़ें हैं जो हम अपनी वेबसाइट के ऊपर यूटिलाइज़ कर रहे होते हैं और उन टेक्निक्स को यूज़ करते हुए अपनी वेबसाइट को optimize कर रहे होते हैं फॉर रैंकिंग्स। तो इसकी एक छोटी सी डेफिनेशन आपके सामने आ रही है। SEO that involves optimization techniques applicable directly to the website to ensure SERP ranking is known as On-Page SEO। अच्छा, SERP शायद आपके लिए एक नया टर्म हो यहाँ पे। SERP का जो मीनिंग है वो होता है सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस। तो ये बेसिकली उसको कहते हैं जब आप कोई भी सर्च क्वेरी लिखते हैं तो उसके बाद जो आपके पास सर्च रिजल्ट्स आ रही होती हैं वो SERP का पार्ट होती हैं। तो आप एज एन SEO आपकी जो कोशिश होती है वो यही होती है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कीवर्ड्स के ऊपर SERP के अंदर कहीं ना कहीं फॉल कर रहे हो और डिपेंडिंग ऑन your results आप उनको मज़ीद बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हो। तो SEO के अंदर जैसे कि on page and off page है, तो ऑन पेज फर्दर डिवाइड होता है काफ़ी सारी चीज़ों के अंदर जो बेसिकली आप नीचे देख सकते हैं। On-Page SEO includes technical elements as well as content improvisation to improve the overall quality of the page, thus making it SEO optimized and eligible for more rankings and traffic. तो वो सारी चीज़ें जो आप SEO perspective से अपनी वेबसाइट पे कर रहे हैं, चाहे आप वेबसाइट के मेन पेज पे कर रहे हैं, उसकी लैंडिंग पेज पे कर रहे हैं, प्राइसिंग पे कर रहे हैं, या किसी भी तरीके से आप SEO की इम्प्लीमेंटेशंस कर रहे हैं ऑन योर वेबसाइट, वो ऑन पेज कहलाती हैं। और इसको जो है वो और आसानी से समझने के लिए अगर मैं कहूँ तो वो ये है कि अगर आप किसी भी वेबसाइट पे कोई भी ऑप्टिमाइजेशन कर रहे हैं और आपके दिमाग में रैंकिंग्स का जो है वो एक आपका गोल है, तो वो On-Page SEO के अंदर फॉल करेगा। On-Page SEO के अलावा, मतलब कि अगर आप वेबसाइट के अलावा कोई भी ऐसी चीज़ कर रहे हैं जो कि आप रैंकिंग्स को दिमाग में रखते हुए करें, तो वो देन अगेन फिर Off-Page SEO का पार्ट बन जाती है, जिसको हम फर्दर यहाँ पे देख सकते हैं कि in simple words off page SEO is everything that you do off the website to ensure search engines consider a website as relevant, trustworthy, informative and authoritative to improve rankings in SERP. Common terms associated with off-page are as follows: backlinks, social signals, domain authority. Backlinks की हमने पुरानी वीडियो में जो है वो थोड़ी सी बात की थी कि बैकलिंक्स किस तरीके से हेल्प कर रही होती हैं अथॉरिटी बिल्ड करने में, जिसमें आप दूसरी वेबसाइट्स के थ्रू अपने आप को प्रमोट कर रहे होते हैं और उस प्रमोशन के थ्रू वो बैकलिंक्स क्रिएट हो रहे होते हैं जो कि इवेंचुअली आपको ऑफ पेज में हेल्प कर रहे होते हैं और जो आपका अल्टीमेट रैंकिंग का गोल है उसके अंदर आपको हेल्प कर रहे होते हैं। सेकेंडली सोशल सिग्नल्स होते हैं जिसमें आप बेसिकली सोशल मीडिया और इस तरीके की सारी आ, जो भी टेक्निक्स हैं उनको यूटिलाइज़ कर रहे होते हैं, सोशल मीडिया के थ्रू अपने कंटेंट को, अपनी वेबसाइट को प्रमोट कर रहे होते हैं, जो कि इन अ वे आपको रैंकिंग्स में फ़ायदा दे रही होती है, क्योंकि जब आपकी डोमेन के बारे में, आपकी प्रोडक्ट के बारे में सोशली जो है वो एक डिस्कशन हो रही है तो वो ओवरऑल आपको रैंकिंग्स या सर्च इंजन में जो है वो फ़ायदा दे रही होती है। और फाइनली डोमेन अथॉरिटी है जिसमें आप इन अ वे वो बैकलिंक से लिंक्ड है और जो है आप बेसिकली फोकस जो हो रहा होता है आपका वो ये होता है कि आपकी वेबसाइट की अथॉरिटी से की ज़्यादा वेबसाइट की अथॉरिटी ज़्यादा से ज़्यादा बिल्ड हो रही हो, जो कि इवेंचुअली आपको गूगल में हेल्प, गूगल के जो सर्च क्वेरीज है उसके अंदर हेल्प कर रही होती है कि गूगल आपको कंसिडर कर रहा होता है more and more relevant towards your search queries और टूवर्ड्स योर सर्च रिजल्ट्स। तो ये है ऑफ पेज। तो अगर हम इसको सिंपल वर्ड्स में करें तो अगर आप अपनी वेबसाइट के ऊपर SEO का कोई भी काम कर रहे हैं तो वो ऑन पेज के अंदर आ जाएगा, और अगर आप ऑफ पेज के ऊपर की, की बात करें तो कोई भी काम SEO पर्सपेक्टिव से अगर आप किसी वेबसाइट पे कर रहे हैं other than directly being on that website is known as off page SEO.
तो are both important? Yes, they both are absolutely important. और एज अ SEO गाय आपका जो जेडी होती है वो ज़रूरी आपकी इसी बेसिकली इस सर्कल के अराउंड होती है कि आपको On-Page SEO भी आना चाहिए और आपको Off-Page SEO भी आना चाहिए। और मज़ीद हम इसको इन डिटेल पढ़ेंगे कि On-Page SEO और Off-Page SEO में क्या-क्या चीज़ें जो है वो इंक्लूड हो रही होती हैं। लेकिन एज एन SEO गाय आपको दोनों की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है और आपको अपनी वेबसाइट के लिए दोनों चीज़ें इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, तो इसमें एक और चीज़ मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा, the best, the most optimal way to do SEO as experts recommend is to focus and implement on page first before diving into off page. तो ये एक जनरल रूल है जो इन द SEO वर्ल्ड लोग रिकमेंड करते हैं कि आपकी अगर वेबसाइट स्टार्ट हो रही है या आपने कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है और आप उसको SEO के एस्पेक्ट से ऑप्टिमाइज़ करना चाह रहे हैं, तो आप इस चीज़ को दिमाग में रखें कि आपको पहले On-Page Optimization पे फोकस करना है और आपको मेक श्योर करना है कि आपकी वेबसाइट ऑन पेज एस्पेक्ट से कम्प्लीटली ऑप्टिमाइज्ड है, और उसके बाद फिर आप बेसिकली इस, इस तरफ आते हैं कि आप जो है वो Off-Page SEO की तरफ जो है वो फोकस करें और Off-Page SEO के जो एस्पेक्ट्स हैं उनको यूज़ कर रहे हो। तो ये एक जनरल ओवरव्यू है On-Page SEO और Off-Page SEO का। आगे हम इन डिटेल On-Page SEO को भी समझेंगे और उसमें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड हो रही होती हैं वो सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे, समझेंगे, उसकी इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे और उसके बाद फिर हम ऑब्वियसली ऑफ पेज की तरफ भी आएंगे और उसके अंदर जितनी भी चीज़ें हैं, जैसे अ, पीछे बात हुई है बैकलिंक्स की, डोमेन अथॉरिटी की, तो ये सारी चीज़ें हम फिर ऑफ पेज के अंदर भी डिस्कस कर रहे होंगे। तो, अ, ये एक ओवरव्यू था on page and Off-Page SEO का। I will see you guys in the next video. अस्सलाम वालेकुम।